आधी बाजी जीत गया इंग्लैंड। आप सोच रहे हो कि इंग्लैंड कैसे आधी आधी बाजी जीत गया? अगर तो हम डोमिनेट कर रहे हैं, हमारे बॉलर्स ने इंग्लैंड की बखिया उधेड़ दी है, बैसबॉल की हवा निकाल दी है, तो फिर इंग्लैंड आधी बाजी कैसे जीत गया? दरअसल इंग्लैंड आधी बाजी ऐसे जीत गया कि जो पिच है उसने मैच का रुख लगभग बता दिया है। अब ये तो तय है कि ये मैच बाकी चार मैच की तरह जो हैदराबाद में हुए उनकी तरह ये भी पांच दिन तो नहीं होने वाला, यानी कि आप पांच दिन का टेस्ट मैच नहीं देखने वाले हैं। हमने पिच देख ली, हमने देखा कि बॉल इतनी स्पिन हो रही है कि जसप्रीत बुमराह भी बॉल को स्पिन करवा रहे हैं। जो स्लोअर वंस होती हैं वो स्लोअर वन की जगह अब कटर्स आ रही हैं। जब एक पेसर इतनी खतरनाक बॉल डाल रहा है, जब पेसर की बॉल इतनी स्पिन हो रही है, तो आप स्पिनर का जलवा कैसे देखेंगे? आप स्पिनर का जलवे को ऐसे अंदाजा लगा सकते हैं कि अश्विन, जडेजा और अक्षर पटेल, Rohit Sharma ने तीन तीन स्पिनर खिलाए और तीनों स्पिनर ने विकेट लिए। तीनों स्पिनर ने ऐसा नहीं है कि रन दिए हो, तीनों के स्पिनर की इकॉनमी भी अच्छी है, दो से तीन के बीच की इकॉनमी, जडेजा की थोड़ी सी ज्यादा है तीन से, बाकी दो से तीन ढाई ढाई की इकॉनमी लेकर चल रहे हैं अश्विन और आ, अक्षर पटेल। अक्षर पटेल जिनका इंग्लैंड के अगेंस्ट आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड है, वो बहुत शानदार कर रहे हैं इस मैच में भी। लेकिन अब जब पहली इनिंग में इंग्लैंड बैटिंग करके खत्म हो जाएगा, फिर इंडिया आएगी, तो इंडिया को बहुत बड़ा चैलेंज फेस करना है। बहुत बड़ा चैलेंज इसलिए क्योंकि जैसे जैसे दिन बीतेंगे पिच में क्रैक्स आने शुरू हो जाएंगे, और जब पिच में क्रैक आएंगे तो आखिरी इनिंग में जो भी टीम बैटिंग करेगी उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज होगा, उसके लिए चेज करना सबसे ज्यादा मुश्किल होगा, यह तय माना जा रहा है। अब ऐसे में जब टॉस जीतकर इंग्लैंड ने बैटिंग का फैसला लिया, माने इंडिया को चौथी पारी में बैटिंग करनी होगी, तो इंडिया के लिए सबसे पहले तो चैलेंज यही है कि जो आप पहली इनिंग खेलेंगे अपनी, उसमें एक बड़ा टोटल दे दीजिए, एक बड़ा रनों का अंबार लगा दीजिए, ताकि आपको दोबारा जो दूसरी इनिंग है उसमें बैटिंग करने की जरूरत ही ना पड़े, आप इनिंग से मैच जीते। अगर आपकी बैटिंग करने की नौबत आई तो आप कोशिश करिएगा कि आपको टोटल जितना हो सके उतना कम मिले। हमने साउथ अफ्रीका में देखा था किस तरीके से आ, जो छोटे टोटल होते हैं वो भारी पड़ जाते हैं। जैसे साउथ अफ्रीका ने पहले मैच में किया था, उन्होंने पहली पारी में इतने रन बना दिए थे कि दोबारा उनको बैटिंग करने की जरूरत पड़ी ही नहीं थी। ऐसा ही कुछ अब इंडिया को करना होगा, नहीं तो दिक्कत आ सकती है। आप भले से कह देंगे कि रेहान अहमद, जैक लीच और इनके इनके अलावा टॉम हार्टली जो कि डेब्यू कर रहे हैं, ये अभी बहुत कम एक्सपीरियंस के साथ आते हैं as compare to Ashwin, Jadeja और अक्षर। लेकिन आप देखेंगे जब पिच ऐसी है, जो रेहान अहमद हैं उन्होंने पहले ही मैच में सात विकेट लिए थे, अपना दूसरा मैच खेल रहे हैं इंडिया के अगेंस्ट, इंडिया के अंदर पिच पे स्पिन है, मतलब वो भी खतरनाक है। जैक लीच के इंडिया के अगेंस्ट एवरेज भी अच्छा है, उनके विकेट भी अच्छे हैं। लेकिन टॉम हार्टली की बात करूं तो वो डेब्यू पर जरूर है, पर पिच उनको भी सपोर्ट करेगी। इन दो इन तीनों के अलावा जो रूट भी उनके पास मौजूद है।
तो आप कह सकते हैं कि इंग्लैंड ने आधी बाजी तो जीत ली है, लेकिन अब इंडिया को इस आधी बाजी को जो हारी है, जो टॉस हारने से आधी बाजी हारे हैं हम, जो चेस करने के लिए हम पहुंचे, क्योंकि रोहित शर्मा ने कहा भैया हम टॉस जीतते हम भी बैटिंग करते, तो ऐसे में उनको कुछ अब बड़ा करना पड़ेगा। अब रोहित शर्मा की इस टीम को हैदराबाद के मैदान पर बैजबॉल का जवाब बैजबॉल स्टाइल में दें या न दें, क्योंकि टाइम मुझे पता है बहुत मिलेगा बैटिंग करने के लिए आपको, पर आपको रन भी बड़े बनाने पड़ेंगे, वरना चौथी इनिंग में चेस करने के बाद पिच में जब क्रैक होंगे तो ये चार स्पिनर इंग्लैंड के बखियां उधेड़ने का दम रखेंगे। ये चार स्पिनर किसी भी बल्लेबाजी लाइनअप को, किसी भी बैटिंग लाइनअप को इस मैदान पर घुटने टेकने पर मजबूर कर सकते हैं। आपको क्या लगता है, क्या चौथी इनिंग तक इंडिया जाएगा? क्या ये मैच कुछ इंटरेस्ट हमें दिखाएगा या फिर बाकी की तरह ये भी जल्दी खत्म हो जाएगा? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। जाते हुए चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।